ब्लैडर में कंट्रोल ना होना, यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन हो जाना, ऐसी समस्याएं बहुत कॉमन हो गई है आजकल। ब्लैडर में कंट्रोल ना होने का मतलब क्या हुआ कि जैसे बहुत से लोग बहुत ज़ोर से हंस दें, खांस दें, छींक दें, कुछ भारी वज़न उठा लें, अचानक से उठें, तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि ब्लैडर यानी आपके जहाँ पर पेशाब स्टोर होता है ना, उस जगह पर ज़्यादा ये मसल्स वीक हो जाने के कारण क्या होता है कि पेशाब लीक हो जाता है। अब पेशाब लीक हो जाता है तो ऐसे इस सिचुएशन में बड़ा ही एम्बैरेसिंग सा फील होता है। ऐसी समस्याएँ ब्लैडर में कंट्रोल ना होने की समस्या महिलाओं में भी देखी जाती है और पुरुषों में भी देखी जाती हैं, लेकिन पुरुषों के कंपैरिजन में महिलाओं में ये समस्याएं ज़्यादा देखी जाती हैं। और इसके होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे कि कोई इंजरी हो जाए, कोई सर्जरी के कारण, या कि फिर प्रेगनेंसी के बाद, मेनोपॉज के बाद ऐसी समस्याएं देखने के लिए मिलती हैं, या कि फिर ओबेसिटी की समस्या यानी मोटापा, आपकी लाइफस्टाइल जो है बहुत पुअर हो गई है, एक्सरसाइज नहीं करते, एक ही जगह पर बैठकर घंटों आपको काम करना पड़ता है, मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा है, या बढ़ती हुई उम्र, इन सब परेशानियों का कारण हो सकती है। तो आज हम ऐसे योगासनों का अभ्यास करेंगे जो हमारे यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन की समस्या, ब्लैडर में कंट्रोल ना होने की समस्या, पेल्विक रीजन पर ब्लड फ्लो इम्प्रूव करना, चाहे महिला हो चाहे पुरुष, उनके जेनाइटल्स को स्वस्थ रखना। तो इन सारे योगासनों को सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, हर एक जानकारी अच्छी तरीके से समझिएगा। और देखिए, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है ना तो आपका दिल से शुक्रिया, लेकिन आप में से बहुत से लोग चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, वीडियो देखते देखते इतने मगन हो जाते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे घंटी का निशान दबा लेंगे ना, तो मैं कभी भी कोई भी वीडियो अपलोड करूंगी वो आपके मोबाइल या लैपटॉप में उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो आइए अब करते हैं योगासनों का अभ्यास जो हमारे यूरिनरी सिस्टम को हेल्दी रखने में मदद करेंगे। सबसे पहले हम अभ्यास कर रहे हैं ताड़ासन स्ट्रेच का। तो आप क्या करें, दोनों पैर की एड़ियों को और अंगूठों को एक दूसरे के साथ जोड़ें। लेकिन ऐसा है अगर आपको कि आपको एड़ियां उठाने में दिक्कत आ रही है तो आप दीवार के सहारे ये अभ्यास कर सकते हैं। दोनों हाथ की उंगलियों को एक दूसरे के साथ ऐसे फंसा लिया और फिर उसके बाद सर के ऊपर रखा और फिर उसके बाद सांस लेते हुए दोनों हाथों को छत की तरफ खींचेंगे और एड़ियों को उठा के पूरी बॉडी को छत की तरफ इस तरीके से खींचेंगे और सांस छोड़ते हुए पाम को वापस से सर के ऊपर रखा, एड़ियों को ड्रॉप कर दिया। फिर से सांस लें। इसका अभ्यास आप पाँच से दस बार कर सकते हैं। इस तरीके से पूरी बॉडी को छत की तरफ खींचें ऐसे, और फिर उसके बाद वापस से हथेली को सर के ऊपर रख लें। तो जब आप ऊपर की तरफ बॉडी को खींचें तो अपनी पूरी नाभि पर ध्यान रखें और पेट को अंदर की तरफ खींचें इस तरीके से। और फिर उसके बाद सांस छोड़ते हुए अपने हाथ को वापस से सर के ऊपर रख लें। एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर पैर को जोड़ने में दिक्कत आ रही है तो पैरों के बीच में थोड़ा सा फासला रखने में कोई दिक्कत नहीं होगी, थोड़ा सा फासला रखें। बहुत से लोगों का बैलेंस आसानी से नहीं बन पाता, तो आप इस तरीके से एड़ियों को उठा के आराम से अभ्यास कर सकते हैं। ऐसे अगर बिना सहारे के नहीं कर सकते हैं तो दीवार से ऐसे लग जाएं और फिर उसके बाद इस तरीके से अभ्यास किया करें ऐसे। लेकिन ज़रूरी क्या है, नाभि पर ध्यान लेके जाएं और एब्डोमिनल मसल्स को अंदर की तरफ खींचें, यानी पेट की मांसपेशियों को हल्का सा अंदर की तरफ खींचें। अब हम अभ्यास कर रहे हैं उत्कट आसन, या इंग्लिश में इसे चेयर पोज कहते हैं। आज उत्कट आसन का अभ्यास करते वक्त हम क्या करेंगे कि अपने दोनों पैरों के बीच में एक तकिया, छोटी तकिया जो ज़्यादा हैवी ना हो, या कि फिर मेरे पास है एक ये योगा ब्लॉक, ठीक है। अगर आपके पास योगा ब्लॉक नहीं है तो आपके पास कुशन होगी, कुशन का इस्तेमाल कर लें। तो इसको क्या किया मैंने कि इस तरीके से अपने दोनों थाइस के बीच में यहाँ पर ऐसे इस तरीके से फंसा दिया, ठीक है। तो दोनों पैरों के बीच में हल्का सा जितना फासला हो पाए उतना फासला रखें। अब ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि हम अपनी लोअर एब्डोमेन रीजन पर ध्यान रख के इसको हल्का सा अंदर की तरफ पुल कर पाएँ, है ना। तो इस तरीके से दोनों पैरों के बीच में आपने योगा ब्लॉक को फंसा लिया। सामने देखें, सांस लें, सांस छोड़ें और सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर फाइव और फिर उसके बाद सांस ले लें। फिर से देखें दो बार और, सांस लें, सांस छोड़ें, हिप को पीछे पुश करें और पेट को अंदर की तरफ खींच के रखें। वन टू थ्री फोर फाइव और सांस ले लें। एक बार और, पूरी थाई मजबूत हो जाएगी, लोअर बॉडी मजबूत हो जाएगी। सांस लिया और सांस छोड़ते हुए हिप को पीछे पुश करें। वन टू थ्री फोर फाइव और फिर उसके बाद आराम से खड़े हो जाएं। अब आप जब ये अभ्यास करेंगे ना, पैर तो मजबूत होंगे, एब्डोमिनल मसल्स मजबूत होंगी, लेकिन अपर बॉडी भी बहुत अच्छी तरीके से खिंच रही है ऊपर की तरफ। अब यहाँ पर जो गलतियाँ नॉर्मली लोगों से हो जाती है वो क्या होती है कि आप क्या करेंगे ना, ऐसे करके ऐसे हिप को पीछे पुश करेंगे, ऐसे इस तरीके से सांस लेंगे और सांस छोड़ते हुए ऐसे। तो ये चीज़, ये गलती नहीं करनी है। आपको प्रॉपर इमेजिन करना है कि पीछे कुर्सी, कुर्सी पे कैसे बैठते हैं, ऐसे थोड़ा ना बैठते हैं, ऐसे नहीं बैठते ना, कैसे बैठते हैं, ऐसे बैठते हैं, रीढ़ की हड्डी को सीधा रखना है ऐसे, और फिर उसके बाद खड़े हो जाएंगे। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। अब हम अभ्यास कर रहे हैं उत्कट कोणासन, या इसको देवी आसन या गॉडेस पोज के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, आपने दोनों पैरों के बीच में कम से कम तीन फीट का फासला रखना है। फिर उसके बाद क्या करना है, आपके जो अंगूठे हैं ना, बड़े अंगूठे, इनको बाहर की तरफ घुमा दीजिए, दोनों को बाहर की तरफ ऐसे घुमा दीजिए, जिससे कि आपके घुटने बाहर की तरफ हो जाएं, आउट, ठीक है। शोल्डर के एकदम सीधे में ऐसे बाहर की तरफ हो जाए, ऐसे अंदर नहीं रखना है, ऐसे बाहर की तरफ रखना है। हिप को नीचे की तरफ इस तरीके से पुश करना है ऐसे, और बॉडी स्टेबल रखना है, बॉडी सीधी रखनी है, ऐसे सामने नहीं झुकना है, इस तरीके से स्टेबल रखना है, ठीक है। तो ये हो गई पैरों की पोजीशन। दोनों हाथों को अपनी थाई के ऊपर, जांघों के ऊपर रख लें। तो जितना नीचे की तरफ बैठ सकते हैं बैठें, और दोनों हाथों को एक दूसरे के साथ जोड़ लें, जिससे कि आपकी लोअर बॉडी में बहुत अच्छी मजबूती आएगी और अपर बॉडी में स्ट्रेच आएगा। हाथ को ऊपर की तरफ खींचें और पेट पर ध्यान बना के रखना है हर एक पोस्चर में। फिर उसके बाद सांस ले लें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर फाइव, और फिर वापस से सांस ले लें, सांस लें, सांस छोड़ें, सांसों को रोकें। वन टू थ्री फोर फाइव, वापस से सांस को ले लें। तो जैसे ही आप नीचे की तरफ ऐसे बैठ रहे हैं, पूरा जो खिंचाव इस जगह पे आ रहा है ना, इसको महसूस करें। इससे फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होगी, थाइस की मजबूती, आपके घुटनों की मजबूती बढ़ेगी। वापस से हाथों को जोड़ें और फिर उसके बाद रिलीज़ कर दें। तो इसका अभ्यास आपको 10 से 15 बार ज़रूर करना है हर दिन। सांस लिया, छोड़ा, रोका, वापस से सांस ले लिया। अब इस अभ्यास को करते हुए गलती आप बहुत से लोग करेंगे, जो कि मैं बता देती हूँ पहले, तो आपको ध्यान रहेगा। पैरों के बीच में ना बहुत कम फासला नहीं करना है। बहुत से लोग क्या करेंगे, बहुत कम फासला कर लेंगे और क्या करेंगे, पैरों को ऐसे करके ऐसे अभ्यास करेंगे, ऐसे इस तरीके से। तो आपका पेल्विक रीजन अभी इतना एक्टिव नहीं है जितना पिछले अभ्यास में मैंने बताया था। या कि फिर आप देखिए इस तरीके से घुटने को आगे की तरफ रखेंगे, लेकिन घुटने को आगे नहीं रखना है, पूरा साइड में ऐसे खोल के रखना है, इस तरीके से ऐसे खोल के रखना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा।
अब हम अभ्यास कर रहे हैं वीरभद्र आसन टू का, जिससे कि नाम से ही पता चल रहा है कि एक योद्धा के समान आपके शरीर को मजबूत बनाएगा ये आसन। लोअर बॉडी को मजबूत करेगा और कंधों के अराउंड बहुत अच्छा स्ट्रेच लेके आएगा। तो आपको क्या करना है, दोनों हाथों को कमर के ऊपर रख लीजिए। देखिए अभी दोनों पैरों को देखिए मेरे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। अब पहले अभ्यास हम राइट साइड करेंगे ना, तो क्या करेंगे कि ऐसे एल बना लें, ठीक है, एल बना लिया। अब राइट पैर को राइट साइड जाने दें, लेफ्ट पैर को पीछे लेके जाएं और दोनों पैरों के बीच में आपने कम से कम तीन से साढ़े तीन फीट का फासला कर लिया। अगर आप लंबे चौड़े हैं तो लगभग साढ़े तीन फीट का फासला आराम से कर लें। तो ये हो गई पैरों की पोजीशन। अब आप क्या करेंगे कि अपने राइट पैर को जो है तो घुटने से ऐसे मोड़ेंगे इस तरीके से, ठीक है। घुटने को घुटने से मोड़ेंगे और हिप को नीचे की तरफ ऐसे पुश करते जाएंगे इस तरीके से, ऐसे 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 ऐसे। और फिर दोनों हाथों को क्या करेंगे आप कंधे के लेवल तक लाते हुए ऐसे, बहुत आगे शरीर नहीं खींचना है, बहुत पीछे नहीं रखना है, क्या करना है, बॉडी को नीचे की तरफ ऐसे पुश करना है, ऐसे इस तरीके से। और चेहरे को घुमा देना है अपने दाहिने हाथ की बीच वाली उंगली को देखने में इस तरीके से, और स्टेबल रखना है बॉडी को। One two three four and five. दोनों हाथों को कमर के ऊपर रखा और पोस्चर को रिलीज कर दिया। अब जो अभ्यास हमने राइट साइड किया है इसी अभ्यास को हम लेफ्ट साइड रिपीट करेंगे। तो वापस से दोनों पैरों के बीच में हमने क्या किया, तीन से साढ़े तीन फीट का फासला कर लिया। हम्म, अब क्या करेंगे, राइट फुट को अंदर करेंगे क्योंकि राइट साइड का अभ्यास हो गया है, लेफ्ट फुट को बाहर करेंगे। और फिर उसके बाद दोनों हाथों को कमर पे रखा, लेफ्ट पैर को घुटने से मोड़ना है, मोड़ना है, मोड़ना है, हिप को नीचे पुश करना है और दोनों हाथों को ऐसे फैला लेना है। और फिर उसके बाद चेहरे को घुमा देना है लेफ्ट हाथ की बीच वाली उंगली को देखने में, ऐसे आगे मत खींचिएगा, पीछे मत खींचिएगा, नीचे की तरफ पुश करेंगे ऐसे। One two three four and five. दोनों हाथों को कमर पे रखिए, रिलीज कर दीजिए। इस आसन का अभ्यास दाहिनी साइड और बाईं साइड तीन तीन बार या पाँच पाँच बार कर लीजिए और बीच बीच में पोस्चर को रोकना भी ज़रूरी है। अब ज़रा जान लेते हैं कि गलतियां क्या होती है वीरभद्र आसन टू करते वक्त। तो जैसे मैंने बताया कि आपको दोनों पैरों के बीच में फासला करना है और दोनों हाथों को ऐसे टी की पोजीशन पे रखना है। गलती लोग क्या करते हैं ना कि अपने दोनों हाथों को इस तरीके से, इस तरीके से घुमा देंगे, ऐसे इस तरीके से। तो चेस्ट को नहीं घुमाना है, राइट कंधे की तरफ चेस्ट को स्टेबल रखना है, ऐसे जैसे मैंने कैमरे की तरफ रखना है रखा है, और सिर्फ चेहरे को घुमाना है, ऐसे ऐसे नहीं करना है, ये चीज़ नहीं करनी है, ठीक है।
तो आपको पॉस्चर कैसे करना है ये तो मैं बता ही रही हूँ, साथ ही मैं ये भी बता रही हूँ कि क्या चीज़ें नहीं करनी है। अब हमने खड़े होके इन आसनों का अभ्यास कर लिया। अब हम बैठकर कुछ आसनों का अभ्यास करेंगे। हम अभ्यास कर रहे हैं मल आसन या गरलैंड पोज का। इस आसन का अभ्यास अगर आप निरंतर करते रहते हैं तो इससे लोअर बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी इंप्रूव होती है और साथ ही ये कॉन्स्टिपेशन की समस्या को दूर करने में भी बहुत मदद करेगा। आपको करना क्या है, आराम से दोनों पैरों को ऐसे मैट पर रखना है और फिर स्क्वाटिंग पोजीशन पर बैठना है। तो जब आप इस तरीके से स्क्वाटिंग पोजीशन पर बैठते हैं तो ध्यान दें, एड़ियाँ अंदर की तरफ हैं और आपके बड़े अंगूठे बाहर की तरफ हैं, इस तरीके से। और फिर उसके बाद आपको दोनों हाथ को ऐसे छाती के सामने जोड़ना है और अपने घुटनों को बाहर की तरफ ऐसे पुश करना है, इस तरीके से। और फिर उसके बाद सामने की तरफ देखना है। अब जब आप ये अभ्यास कर लेंगे तो आपको क्या करना है कि आपको आपका ध्यान अपने जेनाइटल पर लेके जाना है। महिलाएं हों चाहे पुरुष, आपको जेनाइटल के पास ले जाना है। कभी-कभी जैसे कभी हमें पेशाब रोकने की ज़रूरत होती है तो हम अपने जेनाइटल के पास कैसे कंट्रोल बनाते हैं ताकि पेशाब रुक जाए, तो उसी तरीके से अपने जेनाइटल रीजन को अंदर की तरफ पुल करें और फिर उसको ढीला छोड़ दें, अंदर की तरफ पुल करें और ढीला छोड़ दें। महिलाएं अपनी वजाइनल मसल्स को और जो पुरुष हैं वो टेस्टिस के आसपास इस ध्यान को लेके जाएंगे। अंदर की तरफ पुल करें और फिर रिलीज़ कर दें, अंदर की तरफ पुल करें और फिर रिलीज़ कर दें, अंदर की तरफ पुल करें और रिलीज़ कर दें। तो इस अभ्यास को कम से कम आप पाँच से दस मिनट आसानी से कर सकते हैं ऐसे मल आसन में बैठे हुए। तो मल आसन के बेनिफिट तो मिल ही मिल रहे हैं, साथ ही सहजौली और वज्रौली मुद्रा का भी बेनिफिट मिल रहा है। तो सेम अभ्यास को जब आप जेनाइटल रीजन को अंदर की तरफ पुल कर रहे हैं, छोड़ रहे हैं, तो जब महिलाएं इसका अभ्यास करती हैं तो इसको कहते हैं आप सहजौली मुद्रा, और जब पुरुष इसका अभ्यास करते हैं तो इसी मुद्रा को कहते हैं वज्रौली मुद्रा। तो बहुत से लोग इस तरीके से मलासन में बैठ नहीं पाएंगे क्योंकि घुटनों में दर्द की समस्या होगी या मोटापा बहुत हो, अधिक होगा या बिगनर्स होंगे। तो आप क्या करेंगे कि आपके पास ऐसी योगा ब्लॉक हो या छोटा स्टूल हो, आप उसको अपनी कमर के नीचे इस तरीके से रखें और इसके सहारे आराम से ऐसे बैठ जाया करें। दोनों पैरों को अच्छी तरीके से खोला करें और सामने देखा करें। शुरू शुरू में अगर स्टिफनेस बहुत ज़्यादा हो तो हो सकता है आप ना बैठ पाएँ, लेकिन कुछ सेकंड का अभ्यास करेंगे तो कुछ ही दिनों में आप आसानी से बैठ पाएंगे इस तरीके से। अब हम अभ्यास कर रहे हैं बद्ध कोण आसन का, या इंग्लिश में इसे कॉबलर पोज कहते हैं। नॉर्मली आपने देखा होगा कि मोची कैसे बैठता है इस तरीके से। आपने जो औजार होते हैं उसके जूता बनाने का, उसको अपने दोनों पैरों के बीच में पकड़ता है, फिर उसके बाद उसी को देखते हुए इस आसन का नाम पड़ा है। तो दोनों पैर के पंजों को एक दूसरे के साथ जोड़ लिया। फिर उसके बाद कोशिश करेंगे कि अपनी एड़ी को अपनी पेल्विक रीजन के जितना करीब ला सकते हैं इतना, इस तरीके से। घुटनों में अगर ज़्यादा दर्द हो तो इतना बहुत अंदर की तरफ लेके ना आए, तो इस तरीके से ऐसे लेके आए। और फिर उसके बाद दोनों हाथ की उंगलियों को एक दूसरे के साथ फंसा लें। रीढ़ की हड्डी को सीधा रखें, ऐसे झुका के नहीं रखना है, सीधा रखना है। और फिर उसके बाद घुटनों को ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे ऐसे फ्लैप करना है, उठाना है और फिर छोड़ना है, उठाना है और फिर छोड़ना है। कंट्रोल के साथ ये काम करेंगे आप। बहुत से लोग क्या करेंगे, धीरे धीरे ऐसे जल्दी जल्दी करने के चक्कर में ऐसे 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 ऐसे, तो इसमें कंट्रोल नहीं आया है ना, आपकी इनर थाइज में कंट्रोल नहीं आया, पेल्विक रीजन के अराउंड। तो आप क्या करें, इसी को उठाएं छोड़ें उठाएं, थोड़ा कंट्रोल लगा के छोड़ें, ऐसे उठाएं छोड़ें उठाएं छोड़ें उठाएं छोड़ें उठाएं छोड़ें। अगर इतना नीचे पैर नहीं आ पा रहा है तो कोई बात नहीं, जितना आए इतना आए ना तो इतना ही करें अभ्यास, ऐसे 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 कंट्रोल के साथ, ऐसे उठाएं छोड़ें उठाएं छोड़ें। और पूरा ध्यान कहाँ रखेंगे आप, जिस जगह पर अभी काम हो रहा है, इनर थाइस पर, पूरे इनर थाइस पर, हिप जॉइंट्स पर, लोअर बैक पर, ऐसे इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से। और फिर उसके बाद अपने दोनों पैरों के घुटनों को एक दूसरे के साथ जोड़ें और फिर उसके बाद आराम से अपने दोनों पैरों को हग करेंगे ऐसे जोड़कर, थाई का दबाव जो पेट पर आ रहा है उसको जानते रहेंगे ऐसे। अब इन अभ्यासों को करने के बाद मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप सभी को कपालभाति क्रिया का अभ्यास ज़रूर करना चाहिए। कपालभाति क्रिया का अभ्यास करने के लिए आप क्या करेंगे, दोनों हाथों को घुटने के ऊपर रखें, अपने थंब को इंडेक्स फिंगर के साथ जोड़ लें, आंखों को बंद कर लें और फोर्सफुल एक्सहेलेशन अपनी नाक से करेंगे। कैसे? इस तरीके से। अपने दाहिने हाथ को पेट के ऊपर रख लें, सांस लें और सांस छोड़ें। मैं अपने दाहिने हाथ को पेट पर इसलिए रख रही हूँ ताकि आप मेरी पंपिंग की जो फ्रीक्वेंसी उसको समझ पाएँ। जब आप अभ्यास करें तो हाथ को घुटने के ऊपर ही रखा करें। इस तरीके से सांस लें और सांस छोड़ें।
फिर उसके बाद हाथ को घुटने के ऊपर ड्रॉप कर दें। आंखों को बंद किए हुए एक मिनट तक शांति से बैठे रहेंगे। शरीर को ना हिलाएं डुलाएं, आंखों को ना खोलें, शांति से बैठे रहें। तो जो भी व्यक्ति कपालभाति का अभ्यास हर रोज करता है, सबसे पहली बात तो आपके शरीर में हार्मोन्स की जो गड़बड़ी है वो संतुलित होती है, शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है, ब्लैडर में जो कंट्रोल नहीं रहता वो तो कंट्रोल होगा ही, साथ ही आपके जननांग जो है वो काम करते हैं हार्मोन्स के जो प्रॉपर सिक्रीशन है उसकी वजह से, चाहे वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन हो, चाहे प्रोजेस्टेरोन हार्मोन हो या एस्ट्रोजन हार्मोन हो, इन्हीं के कारण हमारे जननांगों की जो क्रियाकलाप है अच्छी तरीके से चलती रहती है। तो आपको इन अभ्यासों को ज़रूर करना चाहिए शरीर की ओवरऑल कार्यक्षमता इम्प्रूव करने के लिए। तो ये तो थे कुछ योगासनों के अभ्यास जो मैंने आज आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाए। अगर आप चाहते हैं मेरी निगरानी में रह के हर दिन योग का अभ्यास करना, तो आपका स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से कंडक्ट किया जाता है ताकि आप देश और दुनिया के किसी भी कोने में हो आसानी से इन क्लासेस को ज्वाइन करके हर दिन योग का अभ्यास कर सकें। इन क्लासेस में हम क्या-क्या सीखेंगे? इन क्लासेस में हम अलग-अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, मेडिटेशन, क्लींजिंग टेक्निक और रिलैक्सेशन की बहुत सी टेक्निक सीखेंगे। अगर आप बिगनर हैं तो घबराइए नहीं, हर एक अभ्यास को बड़ी आसानी से आपको सिखाया जाता है। अगर आप ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं फिर भी ये क्लासेस आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली हैं। अगर कोई हेल्थ कंडीशन है ना तो घबराइए नहीं, कई सारी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर डिसीज़ जैसे diabetes, thyroid, hypertension, high blood pressure, conceive ना कर पाना, पीसीओडी, पीसीओएस की समस्या, अत्यधिक मानसिक तनाव होना, ओबेसिटी यानी मोटापे की समस्या, ऐसी किसी भी समस्या में ये क्लासेस आपको बहुत ही ज़्यादा लाभ देने वाली हैं। कोई भी मेडिकेशन चल रहा है ना, डॉक्टर के कंसल्टेशन में तो आप रहिएगा, साथ ही मेरे साथ योगाभ्यास कीजिए। देखिए कुछ ही दिनों में आपकी हेल्थ कंडीशन में कैसे फ़र्क नज़र आता है। अगर किसी कारण से आप जूम के माध्यम से मेरे साथ नहीं जुड़ पा रहे हैं, कोई बात नहीं, मैंने कुछ ऐसे कोर्सेज डिज़ाइन किए हैं, ऐसी कुछ वीडियोस बनाई हैं जो कि यूट्यूब में तो बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है। यूनिक सीक्वेंस इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि कोई भी व्यक्ति आसानी से इन वीडियो की मदद से अपनी योग के अभ्यास को शुरू कर सकता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप अपने घर के ही कंफर्ट जोन में रह के इन वीडियोस को प्ले करके कहीं भी किसी भी जगह कितनी बार भी इन वीडियो के माध्यम से अभ्यास शुरू कर सकते हैं। और अच्छी बात यह है कि एक बार जब आप ये कोर्स परचेज कर लेते हैं तो आपको लाइफ टाइम का एक्सेस मिल जाता है, तो अपनी स्पीड के हिसाब से आराम आराम से अभ्यास करें। जब आप कोर्स कंप्लीट कर लेंगे तो कोर्स के कंप्लीशन का सर्टिफिकेट भी वहीं से आपको मिल जाएगा।
अगर आप इन जूम क्लासेस और ऑनलाइन कोर्सेज़ के बारे में और जानकारी चाहते हैं तो मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट शेयर की है जो कि है www.yogawithshaheeda.com, या तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, या कि फिर अगर आप वेबसाइट नहीं विजिट कर पा रहे हैं तो मैंने यहाँ पर एक व्हाट्सएप नंबर छोड़ रखा है। इस व्हाट्सएप नंबर पर एक व्हाट्सएप कर दें ताकि मेरी टीम के द्वारा आपको क्लास के बारे में सारी की सारी जानकारी भेज दी जाए। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए, तो जाइए मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए या एक व्हाट्सएप कीजिए। तो देखा आपने कितनी आसानी से मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको इन योगासनों का अभ्यास करना बताया। मैंने अपनी पूरी कोशिश की कि आप अच्छी तरीके से सीख जाएंगे। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में ना आया हो तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, आपको ये भी कमेंट करना है कि फ्यूचर में आप मेरे चैनल पे कौन से टॉपिक पर वीडियोस देखना पसंद करेंगे। मुझे बेहद खुशी होगी आपके बताए हुए टॉपिक पर वीडियोस बना के। अगर मेरा प्रयास पसंद आ रहा है ना और मुझे और मोटिवेट करना चाहते हैं तो नीचे सब्सक्राइब का जो बटन दिख रहा है उस सब्सक्राइब के बटन को दबाइए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो के लिंक को कॉपी करके अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, सबको व्हाट्सएप कर दीजिए या फॉरवर्ड कर दीजिए। अभ्यास जारी रखें, निरंतर अभ्यास करेंगे तभी आपको किसी भी तरीके से इनके लाभ मिल पाएंगे। खुद भी अभ्यास करें और अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, घर वालों सबको मोटिवेट करें कि वो भी योग का अभ्यास करें। अगली वीडियो में बहुत जल्दी आप सभी से मिलूंगी, तब तक आप सभी अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्ते।